दोस्तो मेरा नाम है मनिस सिंधी जैन, मैं कमोटी वसन स्पीकर, और पर्ट कॉर्परेट ट्रे Chinese और बिजनेस कोचु आज का विशा है सिंधी विखारी सिंधी लोग कभी भी विखारी हो ही नहीं सकते मैंने एक भी सिंधी विखारी देखा नहीं है न शायत कभी future में देखूंगा क्योंकि ये लोग इतने hard working होते है ये जो community है ये community हमेशा कर्म प्रधान community है हमेशा hard working करना पसंद करती है हमेशा महिनत करना पसंद करती है कुछी community इस धरती पर ऐसी है जिनके DNA में business है उसमें से एक community जो है वो सिंधी community है सिंधी community से मैंने कई स सालों से वैपार किया है मेरे live seminar से लेके मेरे corporate training में बहुत सारे सिंधी clients है और मेरी प्लाइवूट की factory उस factory के अंदर हज्यारों जो है सिंधी लोगों को मैंने माल अभी तक दिया है और दे रहा हूं तो इस community की कुछ खास बाते में आपको बताना चाता हूं ताकि आपको यह पता चल जाया कि यह community सम्रुद्ध क्यों है यह community ने अपने आपको शक्षम या सम्रुद्ध कैसे बनाया जब वो सिंध्य छोड़के उन्होंने इंडिया के इस पार्ट में रहना सिकार किया decide किया तो क्या हुआ उनके पास में कुछ भी नहीं था सब घर बार वो छोड़के वहां से आयते खाली हाथ यहां आयते लेकिन आज की तारिक में यह है कि इंडिया की बहुत बड़ी economy सिंधी community के उपर dependent है इंडिया के GDP में इनका बहुत बड़ा contribution है दोस्तों इस community के बारे यह खर्चा ज्यादा कर लेते हैं लेकिन यह लोग कमाई ज्यादा करते हैं और खर्चा कम करते हैं और बाकी के जो लोग ऐसा नहीं कर सकते हो क्या करते हैं इन लोगों को कंजूस बोलते हैं जी हां दोस्तों यह लोग कंजूस नहीं होते हैं यह प्रैक्टिकल होते हैं यह मस्त करू, मोठा करू, छान करू, मैंने एक वीडियो अपलोड किया था, मस्त करू, मोठा करू, छान करू, आए बटन में जाके आप वो वीडियो देख सकते हैं, ये वीडियो जो है, इन लोगों को लागू ही नहीं होता, ये मस्त करू, मोठा करू, छान करू के चक्कर में बड़ा खर्चा कभी भी नहीं करते हैं, बहुत ज्यादा प्रेक्टिकल जिंदेगी जीते हैं, इतनी ज्यादा प्रेक्टिकल लाइब जीते हैं, कुछ एक्जांपल में आपको मेरे लाइब के बताना चाहता हूँ, मेरा एक दोस्त है, उसकी तीन बजे दोपर की शाधी है, एक बज़े में उसकी शादी में पहुच गया, मंडप में देखता हूँ तो उसकी है निकाल रहा है, जी हाँ दोस्तों उसकी जेरोक्स की दुकान थी, वो जेरोक्स निकाल रहा है, मैंने जो ला एक वाँ और क्या करूंगा घर में मेहमान लोग है, बड़े बोजुर्ग जो थे अपना काम ही कर रहा था है, तो दोस्तों ये लोग बहुत प्रैक्टीकल होते हैं, इसके लिए संवरूद होते हैं, ऐसे बहुत सारे एग्जामपल में मैं देखा हैं कि शिंधी कमिनी जो है, वो खर्चे को कम से कम रखते हैं, प्रैक्टीकली खर्चा करते हैं और आमदन दुकान पे नाइवी नास्ता करके बढ़ जाते हैं और 3-4 बजे जो है वो खाना खाते खाते भी अगर कोई कस्टमर आ जाता है तो क्या करते हैं वो हाथ को कपड़े से पूछते हैं और बहुते हैं बस खाना शुरूई कर रहा था पहले आपको मैं कपड़े दिखा दिता और बाद में जो है वो खाना खालूँगा इतने प्रैक्टिकल होते हैं और वो जो भेंजी है जो साडी देखने के लिए आई है उसने 50-100-500 साडी भी देख ली और उसके बाद भी उसको साडी पसंद नहीं तो वो क्या बोलते हैं भेंजी एक काम करना दो दिन बाद में न कि इतने प्रैक्टिकल होते हैं अगर एक रुपया महेंगा भी माल क्यों नहीं मिलता हूंगा अगर वो सिंदी के दुकान में होंगा न एक सिंदी दूसरी सिंदी से ही माल लेना प्रिफर करता है वो चाहता है कि मेरा तो विकास होई हो साथ में मेरी कम्यूनिटी का भी वि दुसरा कारण ये है ये लोग जो है वो हमेशा gratification में याने जाने अंजाने में law of attraction के दौरा अपने आपको एक सम्रुद इंसान बनाते हैं अगर आपने कभी भी इन लोगों को दुकान खोलते वे दिखाऊंगा न तो कैसे दुकान खोलते मालू में क्या वो जो ताला होता है न वो ताले को ऐसे दस बार नमस्कार करेंगे फिर प्यार से इज्जत के साथ में ताला खोलेंगे फिर दूसरे को नमस्कार करेंगे फिर जो है उनके office में, उनके दुकान में, उनके घर में, भगवान के photo के बाजी में, उनके पुर्वज का, पिता जी का, दादा जी का photo होता ही होता है, हर रोज जो है उसको अगरबत्ती लगाते है, भगवान वो प्रात्ना करते हैं कि सबका भला हो, जाने अंजाने में वो इतने ज्यादा gratification, कृतग्य, धन्यवाद देते रहते लोगों को कि उसके कारण से law of attraction उनके favor में रहता है और हमेशा जो है उनके हमें संबुद्धी रहती है इस वीडियो का तीसरा part आपके साथ में share करने जा रहा हूं दोस्तों मेरा एक दोस्त है हिरानन्द वादवा उस दोस्त क को मैं हम college से साथ में पड़े हैं और हमने बहुत सारी जिंदगी एक साथ काटी है जब भी मैं उसके घर पे जाता था तो उसकी मदर को मैं देखके हमेसा आश्यरे करता था कभी भी जाओ तो इतने कैसा है ममी कैसा है पपा कैसा है इतनी politely और इतनी royal तरीके से मुझसे बात लेती हैं हमेशा बड़ों का रिजें रिस्पेक्ट करती है आप कभी भी उनके पे महमान बंके चले जाओ आपको इतने respect से खाना कहलाएंगी चाय पिलाएंगी कोफी बहुत प्यार से रेती हैं और खास बात क्या होती हमाने के जब आदमी था खार के घर पर पहुशता है तो ये किर-किर का मतलब समझते हैं, मतलब इनका tape recorder शुरू नहीं होता है, वो हमेशा अपने पती को support करती है, कभी भी उसको discourage नहीं करती है, अगर जरूरत पड़ा ना, तो यही इनके यहां के ladies जो है, वो काम धंदी में भी support करती है, खास तोर में अगर life में ऐसा कोई challenge वा में बेचती थी, और cylinder black में बेचके पैसा कमाती थी, एक दूसरा practical example में आपको बताता हूँ कि सिंधी लेडी क्या कर सकती है, सिंधी औरत कैसे पैसे कमा सकती है, उसके पास में टू विलर थी, M80 होगी सायद, तो क्या करती थी, कि हर पान के दुकान पे या हर किराने के दु बादि एक दुबला, एसा पूरा सामान भर लेती थी, और दुकान के सामने जाती थी, उस किसी को cigarette, किसी को ये, किसी को वो सामाने देती थी, delivery देती थी, पैसा लेती थी, फिर आगे निकल जाती थी, जी हाँ दौसतो वो ऐसा काम भी करके अपना घुजारा करेंगे, लेक तो आभी इस वीडियो का मैं चौता भाग बताने जा रहा हूं, चौता भाग में मैं आपको यह बताने जा रहा हूं, कि यह community हमेशा turnover-based धंदे में विश्वास रखती है, एक ही product पे ज्यादा margin लेके काम नहीं करती, वो क्या बोलती है, productivity बढ़ाओ, productivity बढ़ाओ मत्तब क्या करो कि कम margin लेके ज्यादा product को बेचो, ज्यादा turnover करो और ज्यादा turnover करके ज्यादा profit कमाओ, ना कि कम turnover करके ज्यादा profit कमाओ, यह community हमेशा turnover पे विश्वास रखती है, यह community हमेशा hardware पे विश्वास रखती है, लोगों की दुकान 10 बजे खुलती है, इनकी दुकान 9 बजे खु बिली मिलेंगी, मतलब जब सारी दुनिया जो है वो दुकान बंद कर चुकी होती है, इनकी दुकान शुरूर रहती है, इनका बिजन शुरूर रहता है, इतनी प्रैक्टिकल, इतनी बढ़िया community हमारे देश में है, इस community की जितनी भी qualities है और जितनी practical life ये जीते है उसका कुछ percent भी अगर हमने अपने life में ला लिया तो हमको successful होने से को रोकने सकता है, तो दोस्तों ये community को मेरा सेलाम है, इस community से सीखने लाएक बहुत सारी चीज है, अगर आपको लगता है कि ये video देखके और भी लोगों का फायदा हो सकता है, तो उन सब लोगों को ये video forward कीजिए, अगर आपको ये video अच्छा लगा तो इसको like कीजिए, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब ने की आउंगा, तो subscribe कीजिए, मिलते है अगले video में, thank you very much